एक गुना बढ़ जाती है इसलिए लॉकडाउन होते ही सरकार प्रदान मंत्री गरीब कल्यान योजना लेकर आई इस योजना के तहट गरीबों के लिए कोने दो लाग करोड रुपिय का पैकेज दिया गया साथियों बीते तीन महिनों में बीस करोड गरीब परिवारों के जन्दन खातों में सीधे 31,000 करोड रुपिया जमा करवाए गए है इस दोरान 9 करोड से अधिक किसानों के बैंक खातों में 18,000 करोड रुपिय जमा हुए है इसके साथ ही गाओं में स्रमीकों को रोजगार देने के लिए प्रधान मंत्री गरीब कल्या रोजगार अभ्यान तेज गती से आरम कर दिया गया है इस पर सरकार पच्चास हजार करोड रुपिय खर्च कर रही है लेकिन साथियों एक और बड़ी बात है जिसने दुनिया को भी हरान किया है आश्चरे में डुबो दिया है वो ये कि कोरोना से लड़ते हुए भारत में असी करोड से जादा लोगों को तीन महने का राशन याने परिवार के हर सदस्य को पांच किलो गेहुं या चावल मुप्त दिया गया इसके अतिरिक प्रती परिवार हर महने एक किलो दाल भी मुप्त दी गई यानि एक तरस से देखे तो अमेरिका की कूल जनसंख्या से डाइ गुना अधिक लोगों को ब्रिटेन की जनसंख्या से बारा गुना अधिक लोगों को और यूरोपियन यूनियन की आबादी से लगभग दो गुने से जादा लोगों को हमारी सरकार ने मुप्त अनाज दिया है साथियो आज मैं इसी से जुड़ी एक महत्वपूर्ण गोष्णा करने जा रहा हूं साथियो हमारे यहां वर्षा रूतु के दोरान और उसके बाद मुख्य तोर पर क्रिसिक शेत्र में एग्रिकल्चर सेक्टर में ही ज्यादा काम होता है अन्य दूसरे सेक्टरों में थोड़ी सुस्ती रहती है जुलाई से धीरे धीरे तोहारों का भी माहोल बनने लगता है अब आप देखिए अभी पांच जुलाई को गुरुपुर्णे मा है फिर सावन शुरू हो रहा है फिर पंद्रा अगस आएगी, रक्षा बंदन आएगा कृष्णा जन्मास में आएगी, घनेश चतुर्थी आएगी, ओनम होगा और आगे जाएं तो काटी बिवु हैं, नवरात्री हैं, दुर्गा पूजा है दशारा है, दिपावली है छठी महिया की पूजा है तो हारों का ये समय जरूरते भी बढ़ाता है खर्च भी बढ़ाता है इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए ये फैसला लिया गया है कि प्रधान मंत्री गरीब कल्यान अन्योजना का विस्तार अब दिवाली और छठ पूजा तक यानि नवंबर महिने के आखिर तक कर दिया जाएगा यानि असी करोर लोगों को मुक्त अनाज देने वाली ये योजना अब जुलाई, अगस, सितंबर, अक्तूबर, नवंबर में भी लागू रहेगी सरकार द्वारा